एंडिये का सपना हर बच्चे का होता है कि यार मुझे इंडियन आर्मी में जाना है, मुझे एर फोर्स में जाना है, मुझे नेवी में जाना है, इने बाबाब के सपने पूरे करने हैं, देश की सेवा करनी है, क्या क्या होता है, एक्जाम में, किस तरह से सेलेक्शन होता है, सिलिबस क्या रहता है पैठन क्या रहता है तो यह सेशन जो है आप लोगों के लिए बहुत इंक्पोटेंट रहने वाला है जैसा कि आप लोगों को पता है एंडिये का सपना हर बच्चे का होता है कि यार मुझे इंडियन आर्मी में जाना है मुझे एर फोर्स में जाना है मुझे नेवी में जाना है अगर आप लोगों को भी अपने माबाप के सपने पूरे करने हैं देश की सेवा करनी है तो यह ये इसी में मिलने वाली है, तो जैसा कि नजर आ रहा है आप लोगों को NDA क्या है, इसमें डिग्री क्या रहती है, पी क्या रहती है, exam pattern, इसका syllabus किस तरह का रहता है, eligibility criteria क्या रहता है, important हमारे पास में dates क्या क्या होती है, कि कब exam होता है, SSB interview क्या होता है, सारी information आपको मिलने व जैसा कि आप लोगों का भी सपना होगा कि यार मुझे अपने shoulders पर star चाहिए, मुझे देश सेवा करनी है, माबाप का नाम रोशन करना है, माबाप के सामने एक uniform पैन कर जाना है, जिससे कि उनको proud feel हो कि यार मेरा बिटा जो है, इंडियन आर्मी में है, तो अगर आप लोग का ये सपना है, तो भईया इसको आप लोग पूरा कर सकते हो, लेकिन आप लोगों को पहले ये सारी information जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है, तो जैसा कि आप लोग देख पा रहे हो, NDA का full form जो होता है, वो होता है National Defense Academy, हिंदी में कहते हैं इसको हम राष्ट्री रक्षा Academy, इस एक्जाम को कौन कंड़क्ट करवाता है, तो पहले मैं बता देता हूँ, इस एक्जाम को UPSC कंड़क्ट करवाती है, जैसे कि IAS IPS के जो आप लोग एक्जाम देखते हो न, तो वो भी UPSC कंड़क्ट करवाती है, तो भईया इसका भी एक्जाम जो है UPSC कंड़क्ट बोले तो पूने में और पूने कहां है थी महाराश्ट्र में तो यह आप लोगों को यहां पर समझ में आ गया होगा यह जो आप देखपा रहे हो यह location पूरी फूरे जो ख़डगवासला है जहां आप लोग टेक्जम करने के बाद रहों CC एक्जाम का जो पैटरन रहता वो कुछ आपका इस तरह से रहता है रिटरni प्लस a.slam ब स्थ में फिर yüz ये एक्जाम को नोडब करता है एक्जाम के कोणसे मोड में देना चाहते हो ठीके टोटल अगर मैं बात करूँ तो यह पूरा जो एक्जाम है वो 1800 नंबर का होता है कहने का मतलब यह है यहां पर कि यहां पर रिटन जो एक्जाम में 900 नंबर का होता है और SSB जो है आपका 900 नंबर का होता है दोनों को मिला कर यह तोटल 1800 नंबर बनते हैं अब रिटन एक्जाम में भी कि return exam में भी दो paper होते हैं paper 1 और paper 2 paper 1 जो है, ये होता है आपका math का paper, मतलब एक paper आपका math का होता है इसमें और दूसरा paper आपका G.A.T. का होता है ठीके, अब math के paper की अगर मैं बात करता हूं, तो math का paper होता है आपका 300 marks का, कितने marks का? 300 marks का, और जी एटी का पेपर जो है यह होता है आपका 600 marks का clear अब आप लोग सोच रहोंगे कि सर अगर हम इसमें पढ़े लें और इसमें ना पढ़े तो हमारा काम हो जाएगा ना भई एक बात ध्यान रख लेना अगर आप लोगों का maths clear है तब ही जी एटी चेक किया जाएगा वरना जी एटी का पेपर आपका चेक भी नहीं किया जाएगा तो पहले maths का पेपर आप लोगों को clear करना है मतलब पास होने के लिए यहाँ पर आपको 75 नंबर लाने होंगे कितने में से 300 में से और यहाँ पर आपको 0.83 marks की negative marking होती है और यहाँ पर 1.33 something ऐसे कुछ negative marking होती है या 1.83 करीबन ऐसे कुछ होती है clear दोनों में आपकी negative marking यहाँ पर होती है इस बात का आप लोगों को जान रखना है clear तो देखा आपने 900 number में return में क्या है 300 number का आपका math से 600 number का आपका GAT है इसमें पूरे maths ही पूछा जाता है maths के 120 question यहां से पूछे जाते हैं कितने question पूछे जाते हैं maths के 120 question और 1 question जो है 2.5 marks का होता है कितने marks का 2.5 marks का यहाँ पर आप लोगों से completely maths आता है और एक question आपका जो है वो रहता है चार marks का कितने marks का चार marks का clear अगर आप देखते हो यहाँ पर ध्यान से तो maths में आप लोगों का complete maths आता है वो आप लोगों का 11th और 12th class का maths से यहाँ पर पूछा जाता है second GAT के paper में आपका physics, आपका English आपका bio यहाँ पूरा आप लोगों से यहाँ पर पूछा जाता है second paper में first paper आप लोगों को clear करने में दिक्कत नहीं होती second paper में बच्चों के mark से ज़्यादा आ जाते लेकिन first paper की वज़े से selection बच्चों का रुक जाता है तो महनत जो आपको करने है वो first वाले paper पर करने है इसका ध्यान रख लेना पहले सारी information आप लोगों को पता होना चाहिए तो physics, English, bio, social science, current affair, mental ability यह सारा जो पार्ट है यह second paper का है यहाँ first paper में आपका आता है maths maths आपका सबसे ज़्यादा important part है ध्यान रखना अगर यह part आपका clear नहीं हुआ तो इसको check भी नहीं किया जाएगा यह मैंने आपको बता दिया है यहाँ पर अगर मैं बात करूँ NDA में सबसे important subject ही तो पहला importance सी रखता है maths ठीक है क्या रखता है पहला paper maths importance सी रखता है दूसरा जो important subject होता है वो होता है आपका English clear 200 number का यहाँ पर English आता है और तीसरा जो है वो होता है यहाँ पर आपका physics यह ध्यान रख लेना और यह English कोई आपकी normal English नहीं आती है पहले ही में बता देता हूँ ठीक है तो English जो है आपके अच्छे खासी level की आती है तो English पर आपको focus करना है physics पर आपको focus करना है और maths पर सबसे ज़्यादा focus करना इस बात का ज्यान रख लेना आप लोग वरना तिकत हो जाएगी कहना वंत की पर बाद में कि सर हमें तो यह पता ही नहीं था पहले मेंने आप लोगों को इसलिए यह सारी information यहाँ पर दी है ठीक है English कैसे पढ़नी है क्या करना वो भी मैं आभी आपको आगे बताने वाला हूँ ठीक है Next अगर हम इसके आगे की बात करें अगला आता है आपका second step SSB interview का यह SSB interview होता है 900 marks का 900 marks का जिन बच्चों का return जिन बच्चों का return clear होता है उन बच्चों को SSB interview के लिए भीजा जाता है और यह SSB interview जो है पूरे 5 दिन चलता है कितने दिन? 5 days आपका SSB interview यहाँ पर होता है तो सबसे पहले हम देख लेते eligibility criteria क्या होता है तो भाई यह exam जो है साल में 2 बार होता है कितने बार होता है? 2 times होता है यह exam NDA का exam साल में 2 बार होता है एक तो April में होता है आपका और एक September में होता है ठीक है? कब-कब होता है? यह मैं बता देता हूँ एक तो आपका April में होता है और एक आपका September में होता है यह ध्यान रखना, notification मतलब की कब exam होने वाला है, यह आप लोगों को information सारी form जो है, फिल इस time से शुरू हो जाते हैं, बरना, तो यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखते हो, तो आप लोगों को for Indian Army, अगर आपको थल सेना में जाना है, देखो, यहाँ पर भी अलग-अलग category र यहाँ आर्स वाले हो, चाहे आप commerce वाले हो, यहाँ पर arts वाले भी चलेंगे, यहाँ कॉमर्स वाले भी चलेंगे, और यहाँ science वाले भी चलेंगे, ठीके, clear, लेकिन एक चीज़ ओर ध्यान रखना, 12th में आपके, 12th में आपके 60% जरूर होने चाहिए, कम से कम, ठीके, कम से तो आपको इंडियन आर्मी में जाना है मत्तब थल सेना में जाना है तो आप आर्ट्स बेग्राउंड से वो कॉमर्स से वो कोई फरक नहीं पड़ता है प्लास 12 में 60% होने चाहिए, लेकिन, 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 अगर आपको Air Force और Navy में जाना है, तो आपका 12 में Physics और Maths होना कमपलसरी है, ठीक है, यह धियान रखना सिलेबस सबके लिए सेम रहता है, चाहे Arts वाला हो, चाहे Commerce वाला हो, चाहे Science वाला हो, चाहे Bayo वाला हो, बायो वाल को का सबसे Important subject है, इसमें यह ध्यान रख लेना, सबसे ज्यादा महनत आपको कौन से subject में करनी है, तो जैसा कि आपको पता है, यहाँ पर अगर आपको जाना है, इंडियन आर्मी में आपको जाना है, तो आप चाहे Arts से हो, चाहे Commerce से हो, या Science से हो, Science में भी आप चाहे Bayo वाल जो है, यहाँ पर राफेल उडाने का मोका मिलेगा, वरना नहीं मिलेगा, क्योंकि Navy तो इसमें, Air Force में तो आप तब ही जाओगे, Navy के अगर मैं बात करूँ, तो Navy में भी आपके पास Class 12 में एक तो मैट्स होनी चाहिए, और एक आपके पास Physics जो है, यह कंपलसरी होनी देन फिर आप लोगों को क्या जो है, आगे की पड़ा यहीं पर करवाई जाती है, अगर आप, समझे ना ज्यान से, इंडियन आर्मी में जाना चाहते हैं, थल से ना में, तो आप लोगों को यहाँ पर BA करने का मुका मिलेगा, BST करने का मुका मिलेगा, साथ ही BST Computer Science करने का आपको मुका मिलता है, अगर आप निवी में जाना चाहते हो, तो आपको यहाँ पर इंजिनियरिंग करवाई जाएगी, Air Force में जाना चाहते हो, तो आपको यहाँ पर BTEK करवाई जाएगा, ठीक है, साथ ही साथ, आपको यहाँ पर Computer Science करने का मुका मिलेगा, Mechanical से आप तो फिर क्या है भाईया, आर्मी में कौन-कौन से रेंक पर आप लोग जा सकते हो, नेवी में कौन से रेंक से आप पर जा सकते हो, Air Force में आप कौन से रेंक पर जा सकते हो, तो भाई देखो ध्यान से, स्टार्टिंग कुछ इस तरह से इनकी, स्टार्टिंग पहली रेंक ज जाएगा मेजर बनाय जाएगा लेटिनेंट करनल बनाय जाएगा करनल सेलेक्शन बनाय जाएगा करनल टीम स्केल बनाय जाएगा इस तरह से ब्रिगेडियर मेजर जरनल तक आप लोग यहां पर जाओगे किसमें आर्मी में नेवी में सब लेटिनेंट से शुरुवात होगी फिर Lieutenant Commander, फिर Commander, Captain Selection, Captain Time Scale, इस तरह से आपका Promotion आगे होता जायेगा. इस तरह से Navy Officer में आप लोगों को देखने को मिल रहा है. Flying Officer, फिर Flight Lieutenant मिलेगा, फिर squadron leader मिलेगा, wing commander मिलेगा, group captain मिलेगे इस तरह से आपका promotion होता जाता है तो पहली post ये है, फिर उससे आगी बड़ी, उससे बड़ी, उससे बड़ी ये आप लोगों के promotion वाली post मिलती जाएगी इसके आगी अगर मैं बात करता हूँ, तो salary criteria क्या रहता है इसको कितने ही salary मिलती है, तो lieutenant की salary है वो 56,100 रुपए से शुरू होती है, और 1,77,500 रुपए तक जाती है next अगर captain की salary की बात करें, 61,300 से 1,93,900 रुपए तक उनको मिलता है आगे major की salary की अगर हम बात करते हैं, तो 9,400 रुपए से 2,7,200 रुपए तक मिलता है lieutenant colonel को 1,21,200 से 2,12,400 रुपए तक colonel को 1,30,600 से 2,15,900 रुपए तक इस तरह से आप लोगों को जो है, आगे तक का पूरा यहाँ पर salary नजर आ रहा है next, physical agility क्या है, है ना, चलो भई, आपने return test भी clear कर लिया सारी चीज़े clear कर लिया, लेकिन physically तो आपका fit होना बहुत ज़्यादा जरूरी है तो भईया, आप लोगों को यहाँ पर मैं बताने वाला हूँ physical fit के लिए क्या है भईया से, पहले तो आपको physically और mentally fit होना जरूरी है, हर candidate का physically और mentally fit होना बहुत ज़्यादा जरूरी है अगर मैं height की बात करता हूँ, तो minimum height, कम से कम height male जो candidate है, उसकी 157 cm होनी चाहिए और female candidate है, उनकी height 152.5 cm होनी चाहिए ठीके, एक बात ध्यान रख लेना, NDA का जो exam है, चाहे male हो या female हो, दोनों ही दे सकते हैं, है ना, male हो या female हो, दोनों ही दे सकते हैं, आपको अगर exam Hindi medium में देना है, तो Hindi medium में भी दे सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं कि English में देना है, pilot entry के लिए आप लोगों की जो height है वो 162 cm से ज़्यादा होने चाहिए, चाहे वो male हो, चाहे female हो और eye side का जो criteria रहता है, वो दोनों के लिए अलग-अलग यहाँ पर रहता है Next, अब eye side का criteria क्या रहता है भाईया, इसको देख लेते हैं यह सारी चीज़े आपको बताएगा डॉक्टर, पहले तो मैं बता देता हूँ ठीक है, distant vision जो है, आपका 6x6 होना चाहिए, rose eye जो है, आपका 6x9 होना चाहिए myopia जो है, आपका minus 2.5 से ज़्यादा होना चाहिए, ठीक है, बाकी सारी चीज़े, यह सब कुछ आप लोगों को डॉक्टर बताएगे, जो आप लोगों को नजर आ रहा है क्योंकि eye side से related, बहुत सार बैच्चे होता है, जिनके मोटे-मोटे चश्मे लगे होते हैं, लैंस लगे होते हैं, तो भाई एक बार डॉक्टर से जो है, confirm कर ले यह सारी चीज़े, मैंने आप लोगों को बता दी है, ठीक है, next, SSB interview का क्या सीन है, जैसे कि देखो, आपने return exam clear कर लिया, ठीक है, return exam clear कर लिया, फिर आपको बेज़ा जाता है, अगले round के लिए मतलब कि वो होता है, आपका SSB interview का, तो NDA result is provided after 1-1, मतलब NDA result आने के एक महिने के बाद में, आप लोगों को SSB के लिए बुलाया जाता है, ठीक है, select candidate will be called for SSB interview, जो भी बच्चे return exam में जो है select किया जाते है, उनको SSB interview के लिए बुलाया जाता है, final selection will be based on the marks scored by the candidate in the return test and SSB interview, जो final result आपका बनता है न, final result, यह final result आपका return और आपका SSB, इन दोनों के marks को मिला कर बनाया जाता है, ठीक है, इन दोनों के marks को मिला कर बनाया जाता है, clear, next अगर मैं आगे देखता हूँ, तो आप लोगों को SSB के लिए कहां कहां बुलाया जा सकता है, देखो, आपकी city से बाहर बुलाया जाता है, या तो आपको प्रयाग्राज बुलाया जाएगा, या भोपाल बुलाया जायागा, बेंगलोर बुलाया जाएगा, धैरादून, मैसूर या वारनसी, इन cities में आप ल पहले स्टेज की पहले दिन की तो पहला दिन आप लोगों को क्या करवा जाता है पिक्चर टेस्ट लिया जाता है आप लोगों को पिक्चर जो है वो दिखाई जाती है पूरी और अब उसमें से आप लोगों का पिक्चर टेस्ट की उस पिक्चर से आप रिलेटेड आप से क् समझ में है उस पूरे को आपको डिस्क्राइब करना होगा रिटन टेस्ट में ठीक है यह टेस्ट जो है लिए जाते हैं पहले दिन only those candidates who qualify at the stage 1 will go future मतलब कि जो भी बच्चे पहले stage को clear कर लेते हैं मतलब first day वाली step को clear कर लेते हैं यहां से कि उनको लगता है कि हां यार यह clear हो गए है उनको बेजा जाता है next अगली stage के लिए next stage क्या होती है आपकी next stage होती है यह आप psychology test इसे second में आपका second day में psychology test लिए जाता है आपको घुमाया जाता है puzzled किया जाता है तो वहां पर आपका पूरा होता है psychology test आपके दिमाग का test लिया जाता है तबियत से next होता है आपका third day three में group testing officer task है ना group testing होगा officer task देंगे वह आप लोगों को complete वहां पर करने होगे fourth day की अगर में बात करता हो तो इसमें होते हैं आपके interviews है ना आप लोगों से personal questions किये जाते हैं और fifth day में होती है आप लोगों की conference ठीक है क्या होती है conference होती है तो यह process रहता है पूरे पांच दिन का कितने दिन का रहता है पांच दिन का आपका पूरा process रहता है clear चलो भई अब यहां पर हम बात करते हैं syllabus की तो देखो मैंने जैसा कि आप लोगों को बताया था कि maths पार्ट सबसे ज़्यादा important होता है तो maths में क्या-क्या पूछा जाता है बईया रिटर्न त्रेस में maths के exam में क्या-क्या पूछा जाता है तो सबसे पहला पार्ट आता है आपका algebra का अब algebra पार्ट में आपसे क्या पुछा जाता है सैट्चुरी संबंद फलन सा related questions किये जाते हैं, और संबंद फलन हो गया आपका समुच्चे हो गया इंसे related questions के जाएंगे लगुगुणक से related, logarithm से related, द्विगात समिकरन से related, AP, GP, HP से related, क्रम्चे संचे से related और binomial theorem, ये पूरा पार्ट होता है आपका algebra part, इसमें से questions आप से किया जाता है, next part आता है आपका त्रिकोन मिती, तो त्रिकोन मि पूचा जाता है, नेक्स्ट आता है integration समा कलन है न, तो indefinite integral अनिश्चित समा कलन पूचा जाता है, definite integral पूचा जाता है, वकरोद्वारा परिबद, शेत्रफल और अवकल समिकरन, ये आप लोगों से पूचा जाता है, अगला आता है 2D और 3D, वी वी में जामिती और 3D में इसके अलावा आप से प्राइक्ता से related question, सदीश से related question, सांकी की से related question भी आप लोगों से यहाँ पर किये जाते हैं, इसमें maths के syllabus में अगर सबसे important में बताऊं, तो आप लोगों का class 11 और class 12 ये दोनों सबसे ज़्यादा important है, maths किसके लिए, maths के लिए, maths अगर आपको strong करनी है, तो शुरुआत कर देनी है, आपको NCRT से, ठीक है, NCRT से यहाँ पर आप लोगों को अच्छे से strong कर लेना, क्योंकि basic strong होगा, तो आप लोग अच्छे से exam की preparation कर पाऊगे, अगर आपको सपना पूरा करना है, तो अभी से आप लोगों को अपनी तयारी शुरू कर देनी चा का question है, उसका answer करता हूँ, इसके अलावा first time channel पर आयो तो channel को subscribe कीजिएगा, वीडियो को share करना बिल्कुल नहीं बूलना है, comment box में मुझे जरूर बताना ये session कैसा लगा, और वीडियो को like जरूर कीजिएगा, तो फिर मिलते हैं बेटा हम next class में, इसके आगे के sessions के साथ, बाइ बाइ